नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का राइस स्मार्ट के YouTube platform rice smart Hindi पे। मैं हूं Akhilesh Awasthi. उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे, अच्छे से आपने अपना वीकेंड मनाया होगा। स्वागत है आप सभी का हमारे इस क्लास में। Very good morning, very good morning Parvati ji, good morning. तो चलिए सेशन को कर दीजिए शेयर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में फटाफट। उसके बाद डिस्कशन करेंगे आज 4 सितंबर, तो क्या है 4 सितंबर में खास डिस्कशन करेंगे दोस्तों आपके साथ। तो फटाफट सेशन को शेयर करिए जल्दी से जल्दी और आ जाइए, एकदम डिट्टो टाइम पे आ जाया करो। क्लास लगभग डिट्टो टाइम पे स्टार्ट हो जाती है, कभी कभार किसी टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण एक दो मिनट लेट हो सकता है, अदरवाइज क्लास आपकी बिल्कुल डिट्टो टाइम पे आठ बजे ही स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन। दोस्तों ये है पूरा का पूरा यूट्यूब क्लासेस का शेड्यूल। सुबह से लेकर के शाम तक क्या क्लासेस चलती हैं आप पूछते रहते हैं, तो इसका स्क्रीनशॉट लेकर के अपने पास रख लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा। शुरुआत मुझसे होती है यहाँ पर आठ बजे current affairs की क्लास, उसके बाद लाइन से सारी की सारी क्लासेस चलती रहती हैं। ये आफ्टरनून का शेड्यूल है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है, पूरा का पूरा कंप्लीट शेड्यूल है ये, ठीक है, जो यहाँ पर चलता रहता है। तो इसका स्क्रीनशॉट आप सभी के पास होना चाहिए, जिससे आप बार बार ये ना पूछे कि सर इसके बाद कौन सी क्लास होगी या इसके बाद कौन सी क्लास होगी। Paro ji good morning, Chandra Prasad ji good morning, Hausla Prasad ji good morning. क्या बात है, क्या बात है। ठीक है, तो चलिए आज का मोटिवेशनल कोट। मोटिवेशनल कोट दोस्तों ये है, कोई भी महान व्यक्ति अवसरों की कमी के बारे में शिकायत नहीं करता। कोई भी महान व्यक्ति अवसरों की कमी के बारे में शिकायत नहीं करता। दोस्तों जो महान का मतलब यहाँ पर समझ लीजिएगा, कोई बहुत बड़ा ग्रेट लीडर बनने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, महान का मतलब ये है दोस्तों, अवसर कभी भी कम नहीं होते हैं, क्योंकि हमेशा आपको एक सीट चाहिए होती है। कितनी भी वैकेंसी क्यों ना हो, अगर एक वैकेंसी भी निकली है ना, तो वो भी एक क्या है आपके लिए, अवसर है। तो अवसरों के बारे में शिकायत मत करिए, अवसर हर किसी को मिलता है, बशर्ते उस अवसर पर आप चौका मार सके, इस लायक आपको स्वयं को बनाना पड़ता है, तभी वो अवसर आप क्या है ग्रैब कर पाएंगे, वरना अवसर आते हैं और निकल जाते हैं। जैसे कई बार मैं आपसे कह चुका हूँ, 2024 में चुनाव है, 2023 ये जो आधा साल तो बीत गया, आधे एग्जाम्स हो गए, अब आधा साल बचा है, आधे एग्जाम्स अभी होने हैं, और इनके लिए बिल्कुल एकदम कमर की पेटी कस के रखिए, अपनी तैयारी ओके रखिए, क्योंकि सरकार आपको पता है ना, तीन चार साल दबा के आराम से जो मनमानी करनी होती है मनमानी करती है, और लास्ट का जो एक डेढ़ साल होता है ना, दबा के आपको ऑफर्स दिए जाते हैं। क्यों ऑफर्स दिए जाते हैं? क्योंकि आपसे वोट लेना है। और ये ऐसा इस साल से नहीं, हर साल से होता आया है। तो जो चुनाव वर्ष हो, खासकर केंद्र का चुनाव वर्ष, अगर आप राज्य सरकारों के बारे में बात करते हैं तो राज्य के जब चुनाव होने वाले होते हैं तो राज्य की अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ जाती हैं।
तो 2023 आपके लिए प्रीशियस मौका है। ऐसा मौका फिर आपको पाँच साल बाद ही मिलेगा। जैसे नेता लोग एक बार वोट लेकर के चले जाते हैं ना, फिर पाँच साल बाद दिखाई देते हैं, सेम वैसे ही यहाँ पर आपको पाँच साल बाद फिर सब कुछ इतना ज़्यादा मिलेगा। हर साल कुछ ना कुछ तो थोड़ा बहुत मिलता रहेगा, लेकिन ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ आपको आगे फिर नहीं मिलेंगी। तो अगर अभी तक कोई और एग्ज़ाम अच्छे से नहीं दे पाए हैं तो अभी भी मौका है, एकदम लग के तैयारी कर लीजिए। आप अच्छे से तैयारी करते हैं ना तो छः महीने बहुत होते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने फर्स्ट टाइम में, फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक करी हैं चीज़ें, लेकिन वो फर्स्ट अटेम्प्ट उन्होंने कब किया? जब उनको लगा कि हम तैयार हैं। समझ गए मेरी बात या नहीं? तो अगेन अपने आप को मजबूत रखिए, तैयार रखिए हमेशा, क्योंकि एग्जाम्स आपको आते रहेंगे, मिलते रहेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन। हाँ जी, मनोज जी का बर्थडे आज। मनोज जी हैप्पी बर्थडे। ठीक है, आप ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहें, सफलताएं आपको मिलती रहें। चलिए चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन। और पहली जो न्यूज़ है वो है अपॉइंटमेंट और रेजिग्नेशन से। दोस्तों स्टैटिक जीके के पांच प्रश्न मैं आपको डेली देता हूं। हर सेशन के एंड में उन पांच प्रश्नों को आपको शो ऑफ कर देता हूं कि आपको इनका आंसर कमेंट सेक्शन में देना है, और इनके आंसर्स आपको मिलेंगे भी कहाँ, कमेंट सेक्शन में। तो इसके पहले वाले जो स्टैटिक जीके के पांच प्रश्न थे उनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। ठीक है, कमेंट सेक्शन चेक करते रहा करिए ये, और कमेंट सेक्शन में जाकर के कमेंट जरूर किया करिए। जितने लोग भी जुड़ते हैं सब कमेंट किया करिए। तो ये रहा आज का पहला प्रश्न, जल्दी से बताइए, which of the following Indian origin person appointed as the president of Singapore. दोस्तों भारतीय मूल के व्यक्ति, भारतीय मूल के व्यक्ति अलग अलग देशों में राज कर रहे हैं। जैसे यूके, यूके में भी आपको पता है इस समय कौन है prime minister, mister Rishi Sunak. Rishi Sunak भी क्या हैं, भारतीय मूल के हैं और नारायण मूर्ति के दामाद हैं, ठीक है, जो कि इन्फोसिस के को फाउंडर हैं, ध्यान रखिएगा। Pawan ji very good morning, very good morning, very good morning. चलिए तो इसका सही ऑप्शन बताइए फटाफट। तो भारतीय मूल के व्यक्ति हैं जो सिंगापुर के क्या बन गए हैं, सिंगापुर के प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति। इसका सही option. Sonam Sharma ji good morning, Sakshi Pandey ji good morning, royal Pandit ji, ठीक है, स्वागत है आपका भी हमारे इस क्लास में, राम राम जी। इसका सही ऑप्शन है सी, थर्मन, थर्मन सनमुगरत्नम। थर्मन सनमुगरत्नम ये सिंगापुर के नए राष्ट्रपति बन गए हैं, ध्यान रखिएगा। Yes, C is the right option. ठीक है, फॉर्मर सीनियर मिनिस्टर, ऑब्वियसली आप जब प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर बनोगे तो इसके पहले का आपका कोई ना कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड जरूर होगा। जब तक पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं होगा फर्स्ट टाइम आते ही आप नहीं बन जाओगे, ये बात याद रखिएगा। ठीक है, तो पॉलिटिकल बैकग्राउंड इनका भी था, ये भी क्या रहे हैं, मंत्री रहे हैं। सिंगापुर से भारत को सबसे ज़्यादा एफडीआई प्राप्त हुआ 2023 में। हाँ बिल्कुल, पहले Mauritius F F M F N में था, ठीक है, मोस्ट फेवर्ड नेशन एक, जब हम फॉरेन ट्रेड की बात करते हैं, जब हम डब्ल्यू टी ओ के रूल्स की बात करते हैं तो उसमें एम एफ एन गाइडलाइंस हैं, उसके अंतर्गत सिंगापुर है, मॉरिशस है, ये सभी कंट्री आते हैं। तो सिंगापुर से अब सबसे ज़्यादा एफडीआई प्राप्त हो रहा है, इसके पहले मॉरिशस से प्राप्त होता था। बिल्कुल सही बात है रॉयल पंडित। तो Shanmugaratnam had served as Singapore's deputy prime minister from 2011 to 2019।
एक अच्छा खासा समय इन्होंने बताया है 2011 से 2019 के बीच में उप प्रधानमंत्री के रूप में ये रहे, ये रहे हैं। कहां पर? सिंगापुर में। गुलशन कुशवाहा जी स्वागत है आपका हमारी इस क्लास में। Shanmugaratnam will be Singapore third Indian origin president. ये सिंगापुर के तीसरे ऐसे राष्ट्रपति हैं जो भारतीय मूल के हैं। सिंगापुर के तीसरे ऐसे राष्ट्रपति हैं जो भारतीय मूल के हैं। इनके पहले दो और व्यक्ति भारतीय मूल के यहां पर राष्ट्रपति बन चुके हैं। उनका नाम क्या है? सेलप्पन सेलप्पन रामनाथन और है चेंगारा वेतिल देवन नायर। ये दो व्यक्ति और हैं जो इसके पहले सिंगापुर के राष्ट्रपति बन चुके हैं, जो कि भारतीय मूल के हैं। सिंगापुर के बारे में बात करेंगे तो सिंगापुर की कैपिटल सिंगापुर सिटी है और सिंगापुर की करेंसी सिंगापुर डॉलर है। और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर कौन है? ली सीन लुंग। ली सीन लुंग ये कहाँ, ये क्या है? ये यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं, ध्यान रखिएगा। तो इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। स्टैटिक जीके में यहाँ से भी प्रश्न बन जाते हैं, किस देश की राजधानी क्या है, उस देश की मुद्रा क्या है। तो जब कभी भी हम current affairs पढ़ रहे हों और किसी देश का नाम आ जाए तो अपने माइंड से रिकॉल किया करिए उस देश की कैपिटल और उस देश की करेंसी। ऐसे ही आपको सभी देशों की कैपिटल और करेंसी याद हो सकती हैं। अगर एक दिन याद करने बैठोगे ना तो कभी भी याद नहीं होगी, कंफ्यूज हो जाओगे सारे के सारे, ठीक है। हाँ, कमला हैरिस बिल्कुल सही बात है, vice president of America Kamala Harris, वो भी भारतीय मूल की हैं, एकदम सही बात है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला बताइए, Who is the first women to head Indian mission in Pakistan? Pakistan में भारतीय मिशन की प्रमुख बनने वाली पहली महिला कौन है? यानी कि ये पाकिस्तान में भारत सरकार की तरफ से जाएंगी। ये कोई, ठीक है, मतलब रॉ वगैरह से नहीं है, कोई रॉ वगैरह की एजेंट नहीं है, जैसे एम्बेसडर्स भेजे जाते हैं ना, ठीक है, तो पाकिस्तान में ये भारत की तरफ से भेजी जाने वाली पहली महिला होंगी। पहली क्या होंगी? महिला होंगी, क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में भी डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं, ठीक है। हालांकि वो एनिमी कंट्री के स्टेटस में आता है, पर फिर भी तो अगेन भारत इंडियन मिशन को हेड करेंगी, लीड करेंगी कहां पर? पाकिस्तान में लीड करेंगी। तो वो महिला कौन है, जल्दी से बताइए उनका नाम फटाफट। क्या लगता है आपको, ए बी सी या डी? ए बी सी या डी, फटाफट बताइए, फटाफट फटाफट। सी आपने बता दिया है, सोनम जी ने ए बताया, सी बताया, डी बताया है, सी सी, क्या बात है। इसका सही ऑप्शन है दोस्तों डी, गीतिका श्रीवास्तव। गीतिका श्रीवास्तव पहली महिला बन गई हैं जो कि India's new chargé d'affaires at its high commission in Islamabad. तो भारत का जो उच्चायुक्त है इस्लामाबाद में, इस्लामाबाद भारत क्या है? पाकिस्तान की कैपिटल है। तो जिस भी देश की जो कैपिटल होती है वहीं पर आपको पता है उच्चायुक्त बैठते हैं, यानी कि कमीशंस बैठते हैं, वहीं पर एम्बेसी होती है। जैसे सभी देशों की एम्बेसी भारत में कहां पर है? नई दिल्ली में, क्योंकि भारत की कैपिटल क्या है? नई दिल्ली है। नई दिल्ली में जब आप जहां पर संसद वगैरह है उस एरिया को एक्सप्लोर करिए तो लाइन से सभी देशों की एम्बेसी आपको मिलेंगी, ठीक है। श्रीलंकन एम्बेसी मिलेगी आपको, यूके की एम्बेसी मिलेगी, यूएसए की एम्बेसी मिलेगी, सब देशों के दूतावास आपको मिलेंगे। वैसे ही इस्लामाबाद में जो भारत का हाई कमीशन है, ठीक है, हाई कमीशन, उसमें ये चार्ज the affairs के डेजिग्नेशन पर नियुक्त हुई हैं, ध्यान रखिएगा। तो Geetika, who is currently serving as the joint secretary at the Ministry of External Affairs, is the first women to head India's mission in Pakistan. अभी तक ये क्या कर रही थी? तो ये सेक्रेटरी थी, क्या थी? ज्वाइंट सेक्रेटरी, ठीक है। ज्वाइंट सेक्रेटरी कहां पर? मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, यानी कि विदेश मंत्रालय में। और इस समय विदेश मंत्री कौन है? मिस्टर एस जयशंकर, सुब्रमण्यम जयशंकर, ये इस समय हमारे देश के विदेश मंत्री हैं। तो याद रखिएगा ये पहली महिला हैं जो भारत से, ठीक है, भारतीय मिशन को पाकिस्तान में क्या करेंगी? लीड करेंगी, ठीक है। Geetika is currently handling the Indo Pacific division in MEA यानी Ministry of External Affairs and will succeed Doctor M Suresh Kumar who is expected to return to India soon. ये पाकिस्तान में अभी जो इनकी डेजिग्नेशन पर, यानी कि चार्ज the affairs के डेजिग्नेशन पर अभी तक कौन थे? Mister doctor M Suresh Kumar थे। इनकी जगह कौन लेगी? गीतिका श्रीवास्तव, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब रिवीजन पॉइंट में मैंने आपको यहां पर पहली महिला के बारे में बताया है कि कौन पहली महिला, अभी हाल ही में पहली महिला कहां कहां पर नियुक्त हुई हैं, वो मैंने यहां पर रिवीजन पॉइंट में आप सभी को बताया है, ठीक है। चलिए, तो यहां पर देखिएगा, आपको मैंने बताया था कि किसी नेशनल पार्क की इंचार्ज, ठीक है, डायरेक्टर, ठीक है, आईएफएस ऑफिसर हैं डॉक्टर सोनाली घोष। कौन है? तो ये पहली महिला हैं जो काजीरंगा पार्क को क्या करेंगी? संभालने का कार्य करेंगी। इसके पहले काजीरंगा के इतिहास में कोई भी महिला उसको लीड नहीं कर रही थी, तो ये है Sonali Ghosh. Then first female IPS officer of Arunachal Pradesh, Arunachal Pradesh की पहली पहली महिला आईपीएस, इंडियन पुलिस सर्विसेज, तो ये है तेंजिक यांगकी, ये संभाल रही हैं। Then first women to chair the Rajya Sabha. देखिए राज्यसभा में उपसभापतियों का एक पैनल होता है, एक तो सभापति होता है, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? जो देश का उपराष्ट्रपति होता है, ठीक है, जो देश का उपराष्ट्रपति होता है, मिस्टर जगदीप धनखड़ इस समय है, तो वो होते हैं। उसके बाद उपसभापतियों का एक पैनल होता है दस लोगों का, वो पैनल भी अध्यक्षता करता है। जब अध्यक्ष नहीं होगा तो उस पैनल में से जो लोग होंगे वो अध्यक्षता करेंगे। तो पहली महिला जो उस पैनल में अध्यक्ष के तौर पर नियुक्त हुई, इसके बाद और भी महिलाएं नियुक्त हो गई हैं। अब अब बराबरी का रेशियो हो चुका है, लगभग चार महिलाएं हैं, चार पुरुष हैं, ठीक है। लेकिन पहली जो नियुक्त हुई थी वो कौन थी? फैंगोंग कोन्याक, ये नागालैंड से हैं। Then first women to be top navy officer in US history, US के इतिहास में यानी कि अमेरिका के इतिहास में पहली टॉप नेवी ऑफिसर जो भारतीय मूल की महिला हैं, ठीक है, सॉरी भारतीय मूल की नहीं, फर्स्ट हैं, ठीक है, पहली महिला है जो यूएस नेवी को लीड करेंगी, तो इनका नाम है लीजा फ्रेंचेटी, ध्यान रखिएगा। Then first women director of IIT to lead in IIT Zanzibar, Tanzania. दोस्तों आईआईटी क्या कर रहे हैं, अपने कैंपस ओवरसीज यानी कि विदेशों में भी खोल रहे हैं। तो तंजानिया में आईआईटी चेन्नई का कैंपस, आईआईटी मद्रास का कैंपस ओपन किया गया जंजीबर तंजानिया में। तो जंजीबर तंजानिया में जो भारत से हेड बना के भेजी गई हैं उनका नाम है प्रीति अगलहायम, ठीक है। तो ये लीड करेंगी जंजीबर तंजानिया में, ठीक है। जैसे आईआईटी दिल्ली अपना कैंपस कहां पर खोलने जा रही है, यूएई में, दुबई में अपना कैंपस ओपन करेगी। ये भी मैंने आपको अपनी current affairs में बताया था। First Muslim women federal जज इन यूएस हिस्ट्री, अमेरिका के इतिहास में पहली पहली महिला फेडरल जज, ठीक है। तो इसका इनका नाम है नुसरत चौधरी, भारतीय मूल की है नुसरत चौधरी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अस्सी राज्य इक्यासी लोग, अच्छा चलिए आगे बढ़ते हैं, नेशनल न्यूज पे आते हैं और पहली न्यूज ये रही आपके सामने। The government has granted deemed university status to the NCERT. When was NCERT established? दोस्तों एनसीईआरटी आप सभी लोग जानते हो, किताबें जो सीबीएसई की बुक्स वगैरह हैं एनसीईआरटी देखने का कार्य करती है। एनसीईआरटी ने अभी अपनी किताबों से काफी सिलेबस को हटा दिया गया था, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि जो एनसीईआरटी ने हटाया था बहुत इंपॉर्टेंट था, तो केरला ने अपना जो एससीईआरटी है उसमें उस सिलेबस को रखा हुआ है। और मैंने बताया था एनसीईआरटी की क्लास सेवन की इंग्लिश की किताब में अब वॉर मेमोरियल का एक चैप्टर होगा, लास्ट चैप्टर होगा वॉर मेमोरियल, ठीक है, जो भारत का युद्ध स्मारक है जो नई दिल्ली में इंडिया गेट के पास में स्थित है, उसको पूरा का पूरा उसमें बताया जाएगा, ठीक है। और अब अगले साल से इनमें बदलाव भी किए जाएंगे क्योंकि नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क ये भी लॉन्च कर दिया गया है 2023। तो एनसीएफ 2023 के पैटर्न के अनुरूप एनसीईआरटी की किताबों को बनाया जाएगा अगले साल से, ठीक है। लेकिन अब एक और न्यूज आई है, भारत के शिक्षा मंत्री मिस्टर धर्मेंद्र प्रधान ने एनसीईआरटी को डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा दे दिया है, डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा दे दिया है। पूछा यह जा रहा है कि एनसीईआरटी कब स्टैब्लिश हुई थी, लेकिन पहले इस न्यूज के बारे में जान लो। डीम्ड यूनिवर्सिटी का मतलब क्या होता है। दोस्तों आपने बहुत सारी यूनिवर्सिटीज देखी हैं, ठीक है। यूनिवर्सिटीज तीन प्रकार की होती हैं। पहली तो कह लीजिए सेंट्रल यूनिवर्सिटी। पहली कौन सी यूनिवर्सिटी हो गई? सेंट्रल यूनिवर्सिटी, जिनको आप केंद्रीय विश्वविद्यालय कहते हैं, केंद्रीय विश्वविद्यालय, ठीक है। केंद्रीय विश्वविद्यालय जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं यहां पर आपसे बात करूं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की, एएमयू की बात करूं तो ये क्या है? सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, ठीक है। जेएनयू की बात करूं तो ये क्या है? सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। मैं बीएचयू की बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की बात करूं तो ये क्या है? सेंट्रल यूनिवर्सिटी। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, ठीक है, इसकी बात करूं तो ये क्या है? सेंट्रल यूनिवर्सिटी, केंद्रीय। अब इसका एक बात और याद रखिएगा, इसमें जो चांसलर पद होता है वो किसके पास होता है? देश के प्रेसिडेंट के पास। इसका चांसलर कौन होता है? देश का प्रेसिडेंट होता है। दूसरी अगर मैं बात यहां पर करता हूं तो ये आती है स्टेट यूनिवर्सिटीज।
स्टेट यूनिवर्सिटीज यानी कि जो स्टेट सरकार की होती है, स्टेट गवर्नमेंट की होती है, हर एक स्टेट में बहुत सारी हैं। उत्तर प्रदेश की बात करें तो लखनऊ यूनिवर्सिटी हो गया, अवध विश्वविद्यालय हो गया जो कि अयोध्या में है, ठीक है। तो ये सारी की सारी स्टेट यूनिवर्सिटीज, और स्टेट यूनिवर्सिटी के बाद जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज होती है ना, उनको डीम्ड यूनिवर्सिटी के नाम से जानते हैं। ये अपना पैटर्न वगैरह सब कुछ चला सकती हैं, ठीक है। नंबर ऑफ यूनिवर्सिटीज इंडिया में है जो डीम्ड यूनिवर्सिटीज हैं, जो हायर एजुकेशन के कोर्सेज को रन कर सकती हैं। तो बस वही दर्जा अब एनसीईआरटी को मिल गया है। एनसीईआरटी भी हायर एजुकेशन में अपने हाथ, मतलब अपना दांव जो है वो आजमा सकेगी, ठीक है, वैसा ही कार्य कर सकेगी। एनसीईआरटी की स्थापना 1961 में हुई थी, तो C is the right option, ध्यान रखिएगा, C is the right option. NCERT की स्थापना 1961 में हुई थी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। पूरी बात मैंने आपको यहां पर बता दी है। मिस्टर धर्मेंद्र प्रधान ने sixty third foundation day celebration programme of NCERT in New Delhi, New Delhi में एनसीईआरटी का तिरसठवां क्या था, फाउंडेशन प्रोग्राम था, जिस पर यह बात भारत के शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कही, ठीक है। और अगेन कुछ और बातें समझ लीजिएगा। Education minister also announce that Bal Bhavan will be merged with NCERT soon. Bal Bhavan जो है वो एनसीईआरटी में क्या किया जाएगा, मर्ज किया जाएगा। बाल भवन क्या है, is an autonomous institute headquartered in New Delhi. Prime Minister Jawaharlal Nehru founded it 1957। Bal Bhavan एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है। ऑटोनॉमस यानी कि किसी के अंडर में नहीं आता है, ठीक है। कहां पर लोकेटेड है, दिल्ली में। जवाहरलाल नेहरू ने 1956 में बाल भवन की स्थापना करी थी, जो एनसीईआरटी में मर्ज किया जाएगा। He directed NCERT to add a brief chapter on Chandrayaan 3 success and findings in all 22 recognized languages. Chandrayaan 3 का भी एक नया चैप्टर एनसीईआरटी की बुक्स में जोड़ा जाएगा। ये डायरेक्शन दिया है किसने, भारत के शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने। चंद्रयान 3 की सक्सेस स्टोरी सभी किताबों में बताइए, और भारत के संविधान की 8वीं अनुसूची में जो 22 भाषाएं हैं, उन 22 भाषाओं में सभी भाषाओं में क्या करना है, इसको बताना है आपको। सिर्फ एक ही भाषा में नहीं, हिंदी या इंग्लिश में नहीं, सभी भाषाओं में वो चंद्रयान 3 का चैप्टर होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। Then the National Council for Educational Research and Training is an autonomous organization. It was set up in 1961. यही मैंने आपको बताया। डॉक्टर दिनेश प्रसाद सकलानी क्या है, इसके डायरेक्टर हैं। तो डायरेक्टर ऑफ एनसीईआरटी कौन है, डॉक्टर दिनेश प्रसाद सकलानी। एस्टैब्लिशमेंट इसका कब हुआ था, 1961 में। क्लियर है बात, ठीक है। चलिए आगे आते हैं दोस्तों इंटरनेशनल न्यूज में। इंटरनेशनल न्यूज ये रहा आपके सामने, ठीक है। Recently which of the following storm makes landfall in southern China. Southern China यानी कि दक्षिणी चीन में किस टाइफून ने अभी हाल ही में तबाही मचाई है? देखिए दोस्तों, जो स्टॉर्म्स होते हैं ना, ठीक है, तूफान, इनको अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग नाम से जाना जाता है। अगर डेली आप Current Affairs में हमारे साथ जुड़ते हैं तो इसके पहले मैंने आपको बताया हुआ है कि साउथ चाइना सी से जितने भी तूफान या स्टॉर्म उठते हैं उन्हें टाइफून के नाम से जाना जाता है। तो जापू, जापान में टाइफून कहा जाता है, ठीक है, चाइना में टाइफून कहा जाता है। तो उधर वाला जो क्षेत्र है ना, यानी कि साउथ चाइना से जितने भी तूफान उठेंगे उन सबको टाइफून के नाम से जाना जाता है। अमेरिका वगैरह में इसे हरिकेन के नाम से जाना जाता है, ऑस्ट्रेलिया में इसे विली विली के नाम से जाना जाता है और भारत में स्टॉर्म ही बोलते हैं। ठीक है, जैसे अभी भारत में आपने देखा था एक साइक्लोन जिसने भारी तबाही मचाई थी, वो था साइक्लोन बीपरजॉय। सुना होगा आपने नाम, मैंने शॉर्ट्स भी उस पर कई सारे बनाए थे, वो आप जाकर के देख सकते हैं। इन साइक्लोन का नाम कौन और कैसे देता है इस पर भी शॉर्ट्स मैंने बनाए हुए हैं, शॉर्ट्स के कॉलम में जाकर के देख लिया करिए या उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डलवा दूंगा। ठीक है, कि इनके नामकरण कैसे होते हैं और इनका नाम कौन देता है इन सभी तूफानों के। तो इसका यहां पर सही ऑप्शन है टाइफून साओला। टाइफून साओला ने क्या किया है? दक्षिणी चीन में तबाही मचाई है। सुनिएगा, टाइफून दोक्सुरी की बात करें, यह भी चाइना में ही आया था, टाइफून दोक्सुरी की बात कर रहे हैं। टाइफून खनुन की बात करें तो यह जापान का है, यह जापान में इसने तबाही मचाई है। टाइफून हैकुल की बात करें, यह भी जापान का है, इसने भी जापान में तबाही मचाई है, ध्यान रखिएगा। तो ये सभी नाम है, ठीक है, टाइफून सबके आगे लगा है तो ये सब साउथ चाइना सी से उठे हुए हैं, ध्यान रखिएगा। चंद्रयान टू लैंड करके गिराओ गिराओ उसको तिरंगा नाम दिया गया। हाँ बिल्कुल सही बात है, चंद्रयान टू ने जहां पर इंपैक्ट किया था वो तिरंगा पॉइंट होगा और चंद्रयान थ्री ने जहां पर सॉफ्ट लैंडिंग की है वो शिव शक्ति पॉइंट होगा। और तेईस अगस्त ऑलवेज नेशनल स्पेस डे के नाम से मनाया जाएगा। चलिए एब्सेंट पोर्टल पर आते हैं और अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। Which of the following organisation built Nabh Mitra, Nabh Mitra कह लीजिए, Nabh Mitra device for the safety of fisherman. मछुआरों की सुरक्षा के लिए नभ मित्र नामक एप्लीकेशन किसने लॉन्च करी है? एक डिवाइस है पर्टिकुलर, ठीक है, और एक एप्लीकेशन है, एक उपकरण है जो कि फिशरमैन यानी कि मछुआरों की सहायता के लिए, मछुआरों की सुरक्षा के लिए लॉन्च किया गया है। ठीक है, तो ना किसने लॉन्च किया है ये आपसे पूछा जा रहा है, जल्दी से बताइए। Mishra sir very good morning, स्वागत है आपका हमारी इस क्लास में। जल्दी से बताइए फटाफट, क्या लगता है आपको? इसरो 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 इसरो, मोदी जी ने नाम दिया। हाँ बिल्कुल सही बात है साक्षी जी, मोदी जी ने ही नाम दिया था। मोदी जी जब ब्रिक्स की समिट अटेंड करके भारत पहुंचे थे, ठीक है, और ग्रीस से सम्मान लेकर के भारत पहुंचे थे, देन उन्होंने सबसे पहले बेंगलोर पहुंचे मॉर्निंग में और उन्होंने ये काम किया था। ठीक है, तो इसका सही ऑप्शन है यस, आप लोग एकदम सही है, ISRO, Indian Space Research Organisation.
चर्चा में है आजकल। अभी आपको पता है 2 सितंबर को सुबह ग्यारह बज के पचास मिनट पर भेजा गया mission Aditya L one, L one point पर भेजा गया है। दैट्स वाई उसको आदित्य एल वन। आदित्य का मतलब सूर्य के कई पर्यायवाची होते हैं, दिनकर, दिवाकर, ठीक है। तो ऐसे ही एक नाम क्या है, आदित्य। आदित्य का भी मतलब क्या है, सूर्य, ठीक है। तो Aditya L one, L one का मतलब वो पॉइंट जहां पर उसको भेजा गया है। इस पर मैं एक डिटेल्ड वीडियो बना रहा हूं, बहुत जल्द आपको मिल जाएगा, जिससे आपको पता चल जाएगा कि अगेन ये जो आदित्य एल वन है क्या करने जा रहा है, क्या करने जा रहा है और एल वन पॉइंट ही क्यों चूज किया गया और आखिर एल वन पॉइंट क्या होता है, ये सभी मैंने आपको उस वीडियो में बताया हुआ है। बहुत जल्द वीडियो रिलीज कर दिया जाएगा, ठीक है। तो अगेन याद रखिएगा, सुनिएगा, नभमित्र है क्या? एक डिवाइस है जो कि क्या है, शिप पे लगा दी जाएगी। उसमें एक बटन होगा, उस बटन को दबा करके आप कंट्रोल रूम से सहायता मांग सकते हो। कई बार क्या होता है, तूफान वगैरह आ जाता है समुद्र में, जिससे नावें वगैरह खो जाती हैं, पता ही नहीं चलता है कौन सी नाव कहाँ गई, उसकी लोकेशन पता नहीं हो पाती, क्योंकि इसरो, अब इसरो ने तो सैटेलाइट्स लगा रखी है ना, सैटेलाइट कम्युनिकेशन बेस्ड पर आधारित ये उपकरण होगा। अगर आप उस शिप में जो बटन है उस बटन को प्रेस कर दोगे तो आपको कंट्रोल रूम से सहायता मिल जाएगी, आपकी लोकेशन डिटेक्ट हो जाएगी by the way of satellite कि आप कहां पर इस समय फंसे हुए हो। ये सभी जानकारी कंट्रोल रूम तक पहुंच जाएंगी और कंट्रोल रूम से आपको सहायता उपलब्ध करा दी जाएगी। तो उसी को ध्यान में रखते हुए नभ मित्र नाम का, नभ मित्र नाम का ये डिवाइस लॉन्च किया गया है by, by the ISRO, Indian Space Research Organisation, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है? हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। सर आपका वीडियो नंबर, आपका व्हाट्सएप नंबर क्या है? सोनम जी इस नंबर पे मैसेज कर दीजिएगा, ये मैं आपसे बता रहा हूं, eight two eight two eight two seven zero double nine, इस पर मैसेज कर दीजिएगा CA पीडीएफ लिख करके, तो क्या होगा, मैं मिल जाऊंगा, देन मैं व्हाट्सएप पे आपको कनेक्ट कर लूंगा, ठीक है। तो नभ मित्र के बारे में सारी कहानी मैंने आपको बता दी, ध्यान रखिएगा नभ मित्र, ठीक है। आगे फाउंडेड इसरो कब बना था? 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर, फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 1969 को इसरो की स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर बैंगलोर कर्नाटका में है। फाउंडर उसके कौन थे? फाउंडर कह लीजिए, फर्स्ट चेयरमैन कह लीजिए, वही है विक्रम साराभाई। और याद रखिएगा विक्रम साराभाई के नाम पर नंबी नारायणन के द्वारा एक इंजन बनाया गया है, वही इंजन सबसे सफल इंजन है जिस इंजन से चंद्रयान थ्री को भेजा गया था। उस इंजन का नाम है विकास इंजन। विकास इंजन वो इन्हीं के नाम पर दिया गया है, विक्रम अंबालाल, ठीक है, ये विक्रम अंबालाल साराभाई के नाम पर है विकास इंजन, ध्यान रखिएगा। यही इंजन इस्तेमाल किया जाता है सभी के सभी सैटेलाइट्स को लॉन्च करने में। टेंथ चेयरमैन, अभी इसके जो चेयरमैन है कौन है? एस सोमनाथ। एस सोमनाथ। इसके पहले कौन थे? के शिवान थे, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस बात को।
Aryabhata India first satellite launched on 19 April 1975। 1975 में, 19 अप्रैल 1975 में इसरो के द्वारा पहली सैटेलाइट को लॉन्च किया गया था, जिसका नाम रखा गया था आर्यभट्ट। और आपको पता है ना, साइकिल से ले गए थे, तो साइकिल से चंद्रमा तक का सफर वाकई में काबिल तारीफ है। भारत के जितने भी वैज्ञानिक हैं, ठीक है, उनकी जितनी तारीफ करी जाए कम है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, एमओयू और एग्रीमेंट्स पर आते हैं। ये रहा प्रश्न आपके सामने। India has recently signed an MOU with which country to boost cooperation in civil aviation? Civil aviation यानी कि नागरिक उन्नयन के क्षेत्र में, नागरिक उन्नयन के क्षेत्र में सहायता के लिए, कॉपरेशन यानी कि एक दूसरे का सहयोग के लिए भारत ने किस देश के साथ में एक एमओयू यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, एक समझौता जो है वो हस्ताक्षरित किया है? जल्दी से बताइए। आदित्य पीएस, हाँ बिल्कुल सही बात है royal Pandit. C P S L V C fifty seven, polar satellite launch vehicle C fifty seven, ठीक है, फटाफट बताइए। तो जल्दी से बताइए इसका सही ऑप्शन क्या होगा। ए बता रहे हैं, बी बता रहे हैं, बाकी लोग बताइए जल्दी से। और भाई सेशन को शेयर कर दो, सेशन को जितने लोग हो यहाँ पर सेशन को लाइक कर दो, सेशन को शेयर कर दो। और एक बात आपसे कहता हूं, आप लोग अपने स्टेटस में, व्हाट्सएप वगैरह के स्टेटस में लगा दिया करिए, इतना तो कर सकते हैं ना हमारे लिए। तो ये व्हाट्सएप स्टेटस वगैरह पर भी लगा दिया करिए, कम से कम इस संख्या को बढ़ाने का काम किसका है दोस्तों, आप ही का है, ठीक है। तो इसका सही ऑप्शन है New Zealand. New Zealand is the right option, New Zealand is the right option. Bharat ने न्यूजीलैंड के साथ में मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं, ठीक है। इन द फील्ड क्या है, कॉपरेशन इन सिविल एविएशन, नागरिक उन्नयन। अब इस सहायता से क्या होगा, देखिए यहां पर भारत और न्यूजीलैंड के बीच में उड़ानें भरने के लिए, ठीक है, कोई भी लिमिट्स नहीं लगाई जाएगी। यानी कि भारत जितनी चाहे न्यूजीलैंड के हर एक जगह के लिए उड़ानें दे सकता है और न्यूजीलैंड भी भारत के हर एक जगह के लिए अपनी उड़ानें अनलिमिटेड दे सकता है। ये बात देख लीजिएगा यहां पर। This will cover the scheduling of new routes, नए रूट्स डिस्कवर किए जा सकते हैं, ठीक है, new routes, code share services, traffic rights, traffic के अधिकार एंड कैपेसिटी इंटाइटलमेंट, ठीक है, क्षमता को देखना, ठीक है। तो इन सबसे संबंधित क्या किए जाएंगे, यहां पर सहयोग किया जाएगा एक दूसरे का। According to the MOU, the designed airlines of New Zealand may operate any number of services with any type of aircraft with third and fourth freedom, traffic rights and from 6 points in India, namely New Delhi, Mumbai, Bangalore, Chennai, Hyderabad और कोलकाता। इन छह जगहों के लिए न्यूजीलैंड क्या करेगा, कितनी भी चाहे वो उड़ानें क्या कर सकता है, शेड्यूलिंग कर सकता है।
शेड्यूलिंग कर सकता है। सेम ऐसे ही भारत को भी मौका मिलेगा कि भारत न्यूजीलैंड के कई एक प्लेस पर, ठीक है, नए रूट्स को डिस्कवर कर सकेगा और उड़ानों की संख्या में कोई दिक्कत नहीं है, कितने एनी नंबर ऑफ फ्लाइट्स क्या कर सकता है, शेड्यूल कर सकता है। तो यही है दोनों में, दोनों में समझौता, एमओयू ध्यान रखिएगा, ठीक है। न्यूजीलैंड के बारे में बात करें तो कैपिटल है वेलिंगटन, करेंसी है यहां पर डॉलर, और पीएम यहां के कौन है, क्रिस हिपकिंस। कौन है? क्रिस हिपकिंस, ध्यान रखिएगा, ठीक है। क्लियर है बात सभी को? ठीक है, फटाफट तो समिट मीटिंग्स और कॉन्फ्रेंस में आते हैं। ये रहा अगला प्रश्न, the international aerospace conference has been inaugurated by Jyotiraditya M Scindia, where was the conference held? अभी आपसे सिविल एविएशन के बारे में बात हो रही थी ना, नागरिक उन्नयन, तो नागरिक उन्नयन मंत्रालय किसके पास है? ये ज्योतिरादित्य एम सिंधिया के पास है, ठीक है, ये इन्हीं के पास है। मिनिस्ट्री ऑफ स्टील की बात करें, इस्पात मंत्रालय, वो भी इन्हीं के पास है। तो एरोस्पेस कॉन्फ्रेंस जो है इसको कहां पर आयोजित किया गया है, सुनिएगा इस कॉन्फ्रेंस में क्या होगा और एरोस्पेस का मतलब क्या होता है। देखो एरोस्पेस, स्पेस का मतलब क्या हो गया, अंतरिक्ष। एरो आप एरियल से रिलेट कर सकते हैं, यानी कि जितने भी एयरक्राफ्ट बनाने वाली कंपनियां हैं, सुनिएगा बहुत अच्छे से, एयरक्राफ्ट बनाने वाली कंपनियां हैं या जो स्पेस के सेक्टर में व्हीकल्स बना रही हैं, ये क्या है, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, एक व्हीकल है ना जिससे क्या किया जाता है, सैटेलाइट को लॉन्च किया जाता है। जीएसएलवी, जियो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ठीक है, ये क्या है, व्हीकल्स हैं। तो स्पेस सेक्टर में व्हीकल्स बनाना, ठीक है, और एयरक्राफ्ट्स का निर्माण करना, इन क्षेत्रों में इन्वेस्टमेंट लाना है भारत में। क्या करना है, भारत में इसका निवेश लेकर के आना है। इसी से संबंधित ये कॉन्फ्रेंस है। जो इससे संबंधित स्टेक होल्डर्स हैं वो इस कॉन्फ्रेंस यानी कि सम्मेलन में हिस्सा लेंगे और क्या करेंगे, भारत में ट्रेड और इन्वेस्टमेंट के बारे में बात की जाएगी। इसका आयोजन किया गया है, ठीक है, जहां के ये राजा साहब हैं, ज्योतिरादित्य एम सिंधिया की बात करें, ठीक है, तो ग्वालियर के सिंधिया घराने से इनका ताल्लुक है, तो ग्वालियर में इस कॉन्फ्रेंस को आयोजित किया गया है। कहां पर? ग्वालियर में इस कॉन्फ्रेंस को आयोजित किया गया है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। एरोस्पेस कॉन्फ्रेंस ध्यान रखिएगा, ठीक है, being jointly organised by the ministry of civil aviation and the confederation of Indian industry. Ministry of civil aviation, क्योंकि इनॉग्रेशन किसने किया, ज्योतिरादित्य एम सिंधिया, तो ministry of civil aviation involve है यहां पर। और दूसरा Indian industry, confederation of Indian industry, जिसे हम सीआईआई के नाम से जानते हैं। सीआईआई एक एनजीओ टाइप का संगठन है जिसका काम है भारत में व्यापार को बढ़ावा देना। तो इन दोनों के द्वारा मिलकर के इसको क्या किया गया है, शुरू किया गया है। 1 और 2 सितंबर को 2023 ग्वालियर मध्य प्रदेश में इसको आयोजित किया गया है। International aerospace conference is a G twenty initiative in the aerospace sector. ये कॉन्फ्रेंस भी जी ट्वेंटी का इनिशिएटिव है।
जी ट्वेंटी आप सभी को पता है, ठीक है। जी ट्वेंटी की मीटिंग भारत में होने वाली है, कब? कब? 9 और 10 सितंबर को, 8 सितंबर को, ठीक है। 9 की सुबह तक बहुत सारे राष्ट्राध्यक्ष भारत के दिल्ली में आ जाएंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और दिल्ली को 3 दिन के लिए पूरी तरीके से बंद कर दिया गया, यानी कि जो सरकारी स्कूल ऑफिसेज हैं, ठीक है, उन सबको 3 दिन के लिए बंद कर दिया गया है। जन्माष्टमी का भी कोई बड़ा सेलिब्रेशन नहीं हो पाएगा, क्योंकि जन्माष्टमी भी 7 तारीख को है, तो उसका भी बहुत बड़ा सेलिब्रेशन नहीं हो पाएगा। तो जी ट्वेंटी की लीडर समिट होने वाली है, ये भी जी ट्वेंटी का ही एक इनिशिएटिव है जो कि एरोस्पेस सेक्टर में है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए कमेटी और पैनल पर आते हैं। इसके बारे में एक शॉर्ट्स मैंने बनाया था, उम्मीद करता हूं कल आप सभी ने देखा होगा। वन नेशन वन इलेक्शन, एक देश एक चुनाव। आपको पता है, इसके पहले वाले सेशन में मैंने आपको बताया था कि सरकार ने अचानक से एक विशेष सत्र का आह्वान किया है, संसद के विशेष विशेष सत्र का आह्वान, जो कब से कब तक चलेगा? 18 सितंबर से, ठीक है, सॉरी 18 सितंबर, हाँ यस, इसी महीने 18 सितंबर से 22 सितंबर के बीच में चलेगा। 5 दिन का यह सेशन होगा, 5 डेज सेशन। और इसी के अगले दिन, ये अनाउंस करते ही अगले दिन एक कमेटी बना दी गई। कमेटी है वन नेशन वन इलेक्शन पर, वन नेशन वन इलेक्शन पर जो कमेटी बनाई गई है उसके प्रमुख, यस आप लोग बिल्कुल सही हैं, बनाया गया देश के पूर्व राष्ट्रपति मिस्टर रामनाथ कोविंद को, क्योंकि रामनाथ कोविंद ने भी जब वो देश में थे तो उन्होंने क्या किया था, इसको प्रमोट किया था। जब वो राष्ट्रपति के पद पे थे ना, तो उन्होंने इसको प्रमोट किया था, कहा था यस कि एक देश एक चुनाव का सिस्टम होना चाहिए। अब देखिए, बहुत से लोगों की राय है नहीं होना चाहिए, बहुत से लोगों की राय है होना चाहिए। सुन लीजिएगा पहले होता क्या है, होने के फायदे क्या होंगे और नुकसान क्या होंगे। सबसे पहले बात करते हैं होता क्या है। तो एक देश एक चुनाव का मतलब यह है, लोकसभा के साथ साथ, लोकसभा के जब चुनाव होते हैं आप वोट डालने जाते हैं, उसके साथ साथ सभी राज्यों के चुनाव हो जाए, सभी राज्यों के, ठीक है। अभी क्या होता है, राज्यों के चुनाव कभी आ रहे हैं, ठीक है, कोई किसी राज्य का कभी है, किसी राज्य का कभी है, किसी राज्य का कभी है। बट शुरुआत में ऐसा नहीं था। जब देश में पहली बार 1952 में चुनाव संपन्न हुए थे ना, तो क्या हुआ था, सभी राज्यों के चुनाव और केंद्र के चुनाव एक साथ में हुए थे। इसके बाद अगले 3 बार तक यह सिलसिला चलता रहा, क्योंकि कांग्रेस की सरकार थी। 57 में भी यह सिलसिला चला है, 62 में भी सिलसिला चला है और 67 में भी। इसके बाद क्या हो गया, ठीक है, इसके बाद नंबर ऑफ पार्टीज बन गई थी, अलग-अलग राज्यों की सरकारें समय से पहले गिरने लग गई। समय से पहले सरकार गिर सकती है अगर सरकार के पास मेजॉरिटी नहीं होगी। आप सभी लोग जानते हैं सरकार चलाने के लिए 50 प्लस 1 मेजॉरिटी चाहिए होती है, चाहे आप अकेले लेकर के आए, चाहे आप अलायंस में लेकर के आए।
समझ गए आप मेरी बात या नहीं? अगर अकेले आपके पास इतना पावर है, ठीक है, यानी 50 प्लस वन आपके पास है, तो आप अकेले सरकार बना सकते हो, नहीं तो सरकार बनाने के लिए समर्थन की आवश्यकता होती है। समझ गए मेरी बात? तो क्या हुआ, यही समर्थन बीच-बीच में गिरता रहा, हटता रहा, तो सभी राज्यों में जल्दी जब सरकार गिर जाएगी, पूरा सिस्टम डिसॉल्व हो जाएगा, तो मध्यावधि चुनाव कराने पड़ेंगे, बीच में ही चुनाव कराने पड़ेंगे, तो जिसके कारण राज्यों के चुनाव अपने आप लेट होने लगे। तो राज्य अलग हो गए चुनाव और केंद्र के चुनाव अलग होने लगे, ये सिस्टम हुआ। लेकिन अब फिर से सरकार चाहती है कि एक देश एक चुनाव लाया जाए। इससे फायदा ये होगा कि सरकार अपना काम अच्छे से कर सकेगी। अभी क्या होता है, ऑब्वियसली जो भी सरकार केंद्र में होती है, जब किसी राज्य में चुनाव होंगे तो वो ये चाहेगी या नहीं चाहेगी कि यहीं पर हमारी भी सरकार होनी चाहिए। डबल इंजन की सरकार की आज की डेट में बात करते हैं ना, तो मोदी जी जो देश के प्रधानमंत्री हैं, पूरा एडमिनिस्ट्रेशन किसमें लग जाता है, ठीक है, मोदी जी तो अगेन फिर चुनावी कैंपेन करने लग जाते हैं ना कि अच्छा छह महीने बाद यहां चुनाव है, यहां चुनाव है। तो वो जो शासन सत्ता देखनी चाहिए, जो प्रशासन देखना चाहिए, वो उतनी अच्छे से नहीं देख पाते हैं, क्योंकि फिर से चुनाव में बिजी हो जाता है पूरा तंत्र। सभी मंत्री आप देखते हो चुनाव में पहुंच जाते हैं। तो यहां पर क्या होगा, अगर एक देश एक चुनाव होंगे तो समय मिल जाएगा फिर मंत्रियों को नीति वगैरह बनाने के लिए, वो चुनाव में अधिकतम व्यस्त नहीं होंगे। दूसरी तरफ इसका जो नुकसान बताया जा रहा है वो ये कि अगेन ये ऐसा लॉ होगा जिसको राज्यों से पास कराना होगा। राज्यों से जब कोई लॉ पास कराया जाता है तो 50 प्लस 1, यानी कि जैसे जीएसटी था ना, जीएसटी में भी क्या किया गया था, 50% स्टेट्स का सहमत होना जरूरी होता है। तो दैट्स उस समय 29 राज्य थे जिसमें से 15 राज्य जब कंफर्मेशन दे दिया था तब जीएसटी को लागू किया गया था। तो यहां पर बात यह आ रही कि राज्य अपनी अनुमति नहीं देंगे। दूसरा, संविधान कॉन्स्टिट्यूशन में बदलाव करना होगा। ये चेंजेस ऐसा नहीं है कि आप नॉर्मल लॉ लेकर के आओगे और कर दोगे, ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होगा, ठीक है। अगर मैं गलत नहीं हूं तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आर्टिकल 368 के अकॉर्डिंग होते हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशन में बदलाव करने होंगे और संविधान में बदलाव करना इतना आसान नहीं होता है। दूसरा, एक बात फेडरल स्ट्रक्चर की भी करी जा रही है। फेडरल स्ट्रक्चर क्या होता है? फेडरल स्ट्रक्चर यानी कि आप देखते हो केंद्र और राज्य, राज्यों की भी अपनी स्वतंत्रताएं होती हैं। केंद्र की अपनी स्वतंत्रता है, राज्यों की अपनी स्वतंत्रताएं होती हैं। राज्य अपने तरीके से राज्य में काम कर सकते हैं। ये फेडरल स्ट्रक्चर है, ठीक है, जिसे हम यूनियन, भारत क्या है, यूनियन ऑफ स्टेट्स है। नंबर ऑफ राज्य मिलकर के क्या बनाते हैं, केंद्र बनाते हैं। तो ये कहीं ना कहीं उनकी स्वतंत्रता का भी हनन बताया जा रहा है। तो ये सभी बातें हैं, फायदे और नुकसान मैंने बता दिए। अब क्या होगा क्या नहीं, ये काम किसका है, सरकार का है। तो जो होगा आपको पता चल जाएगा, ठीक है।
हाँ चलिए, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। चलिए, तो ये सारी बातें मैंने आपको बता दी है। वन नेशन वन इलेक्शन क्या होता है, सब कुछ मैंने आपको डिटेल में बता दिया यहाँ पर। बस इसके चुनाव जो समिति बनाई गई है उसके अध्यक्ष मिस्टर रामनाथ कोविंद को बनाया गया है। तो बात यह आ रही कि इसको चर्चा में लाया जा सकता है इस यही जो 18 से 22 सितंबर के बीच में विशेष सत्र होगा इसमें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आते हैं स्पोर्ट्स न्यूज पर। Climate Football Cup 2023, the first professional football tournament has been organized at which place in India? Bharat का पहला पेशेवर फुटबॉल टूर्नामेंट जिसका नाम दिया गया है क्लाइमेट फुटबॉल कप, इसका आयोजन कहां पर किया गया? जल्दी से बताइए, इसका आयोजन कहां पर किया गया है? क्लाइमेट फुटबॉल कप, फटाक से बताइए, ठीक है। जैसे एशिया कप आप जान ही रहे हो इस समय चल रहा है, भारत और पाकिस्तान का मैच था 2 सितंबर को, लेकिन बारिश के कारण कंप्लीट नहीं हो सका। देखते हैं आगे अब कब फिर से होगा, ठीक है। तो भोपाल बता रहे हैं, लखनऊ बता रहे हैं, डी लद्दाख बता रहे हैं, ठीक है। इसका सही ऑप्शन है लद्दाख, लेकिन लद्दाख में भी कहाँ? लेह में, ठीक है। लेह क्या है? लद्दाख में ही है, और लद्दाख अब एक यूनियन टेरिटरी है। लद्दाख अब एक यूनियन टेरिटरी है। पहले लद्दाख जम्मू और कश्मीर राज्य का हिस्सा था, लेकिन आपको पता है, ठीक है, धारा 370 के हटाते ही, धारा 370 के हटते ही लद्दाख अलग हो गया, जम्मू कश्मीर अलग हो गया और दोनों यूटी बन गए। दोनों क्या बन गए? यूटी बन गए, ध्यान रखिएगा। तो क्लाइमेट फुटबॉल कप ये भारत का पहला प्रोफेशनल टूर्नामेंट है, ठीक है, जो कि यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख में 1 सितंबर से स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। आपको मैंने बताया था कहां पर, तो एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम इन स्पितुक लेह में इसको खेला जा रहा है। और याद रखिएगा ये दुनिया का सबसे हाईएस्ट, हाईएस्ट क्या है, स्टेडियम है। सबसे ऊंचाई पर जो स्टेडियम है वो यही है, इसका भी नाम याद रखिएगा, वर्ल्ड्स हाईएस्ट स्टेडियम है, ध्यान रखिएगा। ये लिख देता हूं, world's highest stadium, highest stadium, ठीक है। नाम है एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम इन स्पितुक लेह में, ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है। तो again 4 teams are participating in the competition. इस प्रतिस्पर्धा में 4 टीमें पार्टिसिपेट कर रही हैं। कौन कौन सी? दिल्ली फुटबॉल क्लब है, तिब्बतन नेशनल फुटबॉल एसोसिएशन है, लद्दाख प्रोफेशनल फुटबॉल क्लब है और लद्दाख स्टेट टीम्स हैं। ये 4 टीम्स यहां पर पार्टिसिपेट कर रही हैं। अब आगे देखते हैं कौन जीतता है, कौन ये मेडल लेकर के जाता है, ठीक है। फटाक से अगला बताइए जल्दी से। Who will become the first transgender to play international cricket? ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलने वाली पहली महिला ट्रांसजेंडर कौन बनेगी?
ये है तो ऑस्ट्रेलियन, ऑस्ट्रेलियन बॉर्न है, इनका जन्म ऑस्ट्रेलिया में हुआ है, लेकिन अब इनको कनाडा की वीमेंस टीम में सेलेक्ट कर लिया गया है। कनाडा की वीमेंस टीम में ये सिलेक्ट हो गई हैं और कनाडा की वीमेंस टीम की तरफ से खेलेंगी, कंफर्मेशन दिया जा चुका है, ठीक है, कंफर्मेशन दिया जा चुका है। और ये पहली ट्रांसजेंडर हैं, ठीक है, जो कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में पार्टिसिपेट करेंगी। इनका नाम है डैनियल मैकगे, ठीक है, डैनियल मैकगेहे, ध्यान रखिएगा, डैनियल मैकगेहे। बॉर्न कहाँ की है? ऑस्ट्रेलियन बॉर्न है। सिलेक्ट कहाँ पर हुई है? कनाडा की वीमेंस टीम में इनका सिलेक्शन हुआ है, ध्यान रखिएगा। Canada will welcome the first transgender to participate in an international match. She will play the match during a regional qualifying tournament for the 2024 Women's T20 World Cup in Bangladesh. Bangladesh में जो 2024 का वीमेंस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होने वाला है 2024 में, उसके लिए जो क्वालिफाइंग मैच था उसमें ये पार्टिसिपेट करेंगी, ठीक है, और क्वालिफाई कर गई तो जो again women's T twenty world cup होने वाला है वहां पर पार्टिसिपेट करेंगी, ठीक है। तो बस इतना ध्यान रखना बहुत जरूरी है। कनाडा की वीमेंस टीम ने इनको सिलेक्ट कर लिया था, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो सारे के सारे जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होते हैं वो इन्होंने फुलफिल कर लिए थे, ध्यान रखिएगा। अब आते हैं स्टेट न्यूज पर, और ये रहा आपके लिए प्रश्न स्टेट न्यूज का। किस राज्य सरकार ने अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए कोटा बनाए रखते हुए स्थानीय स्वशासन संस्थानों के चुनावों में ओबीसी के लिए 27% आरक्षण देने की घोषणा की है? ओबीसी का आरक्षण 27% ही है केंद्र में भी। केंद्र में इस समय रिजर्वेशन की स्थिति मैं आपको बता देता हूं। अगर इस समय हम वर्तमान में रिजर्वेशन की स्थिति की बात करें तो ये जो रिजर्वेशन एससी को कितना मिला हुआ है 15%, एसटी को कितना मिला हुआ है 7.5%, ओबीसी को कितना मिला हुआ है 27%, ये मिलकर के बनाता है 49.5%, ठीक है। और इसके बाद एक और आरक्षण जिसे हम ईडब्ल्यूएस के नाम से जानते हैं, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए 10%, जिसके लिए संविधान का वन जीरो थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया गया था, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके दिया गया था, ठीक है। अमेंडमेंट यानी कि आर्थिक, आर्थिक आधार पर, आर्थिक आधार पर आरक्षण। तो ये आरक्षण की स्थिति है इस समय केंद्र में। तो ओबीसी का कोटा है 27%, लेकिन यहां के जो लोकल चुनाव होते हैं ना, ठीक है, जो ग्रामीण क्षेत्र में जिसे हम पंचायत के चुनाव कहते हैं, उसमें इस कोटा को लागू कर दिया गया है। ये लागू किसके द्वारा किया गया है? तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, गुजरात सरकार के द्वारा। देख लीजिएगा यहां पर भूपेंद्र पटेल लेड गुजरात गवर्नमेंट। भूपेंद्र पटेल कौन है? गुजरात के मुख्यमंत्री हैं, गुजरात के मुख्यमंत्री भाजपा से हैं। Government has announced 27% reservation for OBCs in the elections to local self governance institutes while maintaining quotas for scheduled caste and scheduled tribe.
शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब का कोटा रखते हुए ओबीसी को 27% का कोटा दे दिया है। यहाँ के जो local self governing institutes, local self governing institute, ये स्थानीय स्व सरकार कही जाती है और गांव में हम इसे पंचायत के नाम से जानते हैं। तो गांवों की स्थानीय सरकार जो लोकल सेल्फ गवर्नेंस होती है उसको किस नाम से जानते हैं? पंचायत। और जो शहरों की स्थानीय सरकार होती है उसे हम किस नाम से जानते हैं? म्युनिसिपैलिटीज, यानी कि नगर पालिका के नाम से। ठीक है, तो यहां पर अभी चुनाव होने वाले हैं। ठीक है, किसके? पंचायत के। तो पंचायत में भी ये ओबीसी का कोटा लागू रहेगा 27% का। तो इतना आपको मेन ध्यान रखना है यहां पर। ठीक है, जैसे अगेन आगे देखिएगा, complying with the directive of the Supreme Court, the state had constituted Justice J K S Jhaveri Commission fix reservation for OBC communities in the local bodies. Supreme Court की गाइडलाइंस को ध्यान में रखते हुए गुजरात सरकार ने जस्टिस के एस जवेरी की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया था। उस समिति की कंफर्मेशन पर क्या किया गया है, इस इसको कंफर्म किया गया है। The commission submitted its report to the government in April this year, यानी कि इस समिति ने अप्रैल 2023 में अपनी रिपोर्ट सबमिट कर दी थी। उसी रिपोर्ट के आधार पर यह काम किया गया है। OBC community is about 52% of the population in Gujarat. Gujarat की जो जनसंख्या है उस जनसंख्या में ओबीसी आप देख सकते हैं मेजॉरिटी रखती है। भाई 50 के ऊपर मेजॉरिटी मान लो ना, तो 52%, बावन प्रतिशत की जो आबादी है वो ओबीसी के अंतर्गत आती है। ठीक है, while more than, while there are more than 147 caste classified in OBC. अब ओबीसी में बहुत सारी जातियां होती हैं, तो गुजरात में 146 जातियां हैं जो कि ओबीसी के अंतर्गत आती हैं। In Gujarat and now more than 50 MLAs in BJP belongs to the OBC community. राज्य के विधानसभा में अगर हम विधायकों के नंबर्स की बात करें तो 50 एमएलए ऐसे हैं जो सिर्फ ओबीसी से ताल्लुक रखते हैं, यानी कि अदर बैकवर्ड कम्युनिटी से टाई अप रखते हैं, ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो ये गुजरात के बारे में। गुजरात की कैपिटल आप सभी लोग जानते हैं, सीएम आप जानते ही हैं, और गवर्नर यहाँ के कौन हैं? मिस्टर आचार्य देवव्रत, ध्यान रखिएगा। तो ये आज के सेशन में ये सारा का सारा current affairs है। अब अगेन इसके पहले यानी कि शनिवार को जो current affairs हम लोगों ने पढ़ी थी, फटाफट उसका कर लेते हैं रिवीजन, उसका रिवीजन कर लेते हैं। उम्मीद करता हूं आज का सेशन आप सभी को पसंद आया होगा। ठीक है, पंचायत का चुनाव चुनाव आयोग, हाँ बिल्कुल, पंचायत के चुनाव चुनाव आयोग, जो राज्य जो केंद्र वाला चुनाव आयोग है ना, केंद्रीय निर्वाचन आयोग, वो नहीं करवाता है, राज्य का निर्वाचन आयोग करवाता है। चाहे पंचायत की बात कर लो, चाहे नगर पालिका की बात कर लो, ये राज्य निर्वाचन आयोग करवाता है, ध्यान रखिएगा इस बात को। ठीक है, और ये तीसरी सरकार कही जाती है। पहली सरकार केंद्र की हो गई, दूसरी सरकार राज्य की हो गई, और तीसरी सरकार को स्थानीय सरकार कहते हैं, यानी कि लोकल गवर्नमेंट, जो कि ग्रामीण की अलग होती है और शहर की अलग होती है। ग्रामीण की पंचायत और शहर की, शहर की नगर पालिका, ध्यान रखिएगा। ठीक है, अब अगेन रिवीजन करते हैं और जल्दी से बताते हुए चलिए इनके आंसर्स। पहला, who has secured BCCI TV and digital media rights in a 5 year deal worth 5963 crore? पांच हजार नौ सौ तिरसठ करोड़ में टीवी राइट्स और डिजिटल मीडिया के राइट्स बीसीसीआई से किसने खरीद लिए हैं, यानी कि मैचेस दिखाने का राइट्स ये वायाकॉम 18 ने परचेज कर लिए हैं। और टाइटल स्पॉन्सर बताया था कौन बन गया, Mastercard, sorry title sponsored IDFC bank. अगला, who has been appointed as a member of the international mediation panel? अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता पैनल का सदस्य कौन बन गया है? ठीक है, सिंगापुर स्थित, ठीक है, ये मध्यस्थता पैनल है। और जस्टिस एनवी रमाना जो भारत के 48वें मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं, उनको यहां पर सदस्यता दी गई है। ठीक है, who has been appointed as the first women chairperson to head the railway board? Railway board की अध्यक्षता करने वाली पहली पहली महिला ये है जया वर्मा। कौन है? जया वर्मा। ठीक है, फटाफट आंसर करते रहो। स्वराज ट्रैक्टर्स का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? स्वराज ट्रैक्टर्स महिंद्रा एंड महिंद्रा की सब्सिडरी कंपनी है स्वराज। स्वराज ट्रैक्टर के एम्बेसडर कौन बन गए हैं? मिस्टर एम एस धोनी। ठीक है, अगला, सरकार ने 18 से 22 सितंबर के बीच संसद का विशेष सत्र बुलाया है। सामान्यतः प्रतिवर्ष संसद के कितने सत्र आयोजित होते हैं? तीन सत्र। आपको बता चुका हूं, बजट सत्र, मानसून सत्र और शीतकालीन सत्र। अगला, India's largest domestically built Kakrapar nuclear power plant start operating at its full capacity in which state is it located? किस राज्य में स्थित है काकरापार न्यूक्लियर पावर प्लांट जो कि फुल कैपेसिटी पर आने लगा है? 31 अगस्त 2023 को इसकी फुल कैपेसिटी जो 700 मेगावाट है वो कंफर्म करी गई यहां पर। तो ये गुजरात में है काकरापार, ध्यान रखिएगा। अगला, कोयम्बटूर में स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री की प्रतिमा का अनावरण किसने किया? स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री आर के शनमुगम शेट्टी का, ठीक है, एक स्टैचू जो है वो अनवील किया गया किसके द्वारा? ठीक है, पीयूष गोयल, भारत के कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर हैं, वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा देश 1 सितंबर को अपना पहला इस्लामिक बैंकिंग पायलट कार्यक्रम, पायलट का मतलब है शुरुआत, ठीक है, कार्यक्रम शुरू कर करके एक ऐतिहासिक यात्रा शुरू करने के लिए तैयार है, ऐतिहासिक यात्रा शुरू करने के लिए तैयार है, यह है रशिया। इस्लामिक बैंकिंग क्या होती है अगर आप नहीं जानते हो, जो लोग आज के सेशन में नए हो लाइक एज रॉयल पंडित, तो अगेन इसके पहले वाला सेशन देख लीजिएगा शनिवार का, उसमें मैंने इस्लामिक बैंकिंग के बारे में पूरा बताया हुआ है। देन भारतीय नौसेना के प्रोजेक्ट 17A महेंद्रगिरी के तहत सातवां स्टेल्थ फ्रिगेट 1 सितंबर को लॉन्च किया गया। प्रोजेक्ट 17A कब लॉन्च किया गया था? प्रोजेक्ट 17A के अंतर्गत महेंद्रगिरी को लॉन्च किया गया। यह सातवां, सातवां स्टेल्थ फ्रिगेट है, यानी कि, यानी कि वॉरशिप है, ठीक है, एक जहाज है जो कि युद्धपोत कहा जाता है ना, युद्ध वाला जहाज। तो इसको 2019 में लॉन्च किया गया था। इसके अंतर्गत सात बनाने थे, सातों के सातों की डिटेल शनिवार के सेशन में मिल जाएगी, देख लीजिएगा, ठीक है। अभी इसके पहले विंध्यागिरी को लॉन्च किया गया था।
Global Partnership. India as the current chair of the GPAI Global Partnership on Artificial Intelligence set to host the first ever Global Indian AI 2023 Summit on October 14 and 15 when GPI was formed. Global Partnership on Artificial Intelligence GPAI इसका गठन 2020 में हुआ था, 2020 में हुआ था और ये भारत में 14 और 15 अक्टूबर को पहली, पहली क्या है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर समिट आयोजित करने जा रहा है। Which of the following Indian has awarded 65th Ramon Magsaysay Award? Ramon Magsaysay Philippines के राष्ट्रपति रमन मैग्सेसे के नाम पर यह पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं, जिसके अंतर्गत 50,000 यूएस डॉलर की पुरस्कार राशि दी जाती है। एशिया से चार लोग यहां पर, चार लोग यहां पर क्या हुए हैं, अपॉइंट हुए हैं, मतलब अवार्डेड हुए हैं। तो उन चार लोगों में से, ठीक है, भारत के जो हैं वो हैं doctor Ravi Kannan R. Miss World 2023 का इकहत्तरवां संस्करण ये कश्मीर में आयोजित होगा, कश्मीर में आयोजित होगा मिस वर्ल्ड का इकहत्तरवां संस्करण, ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य उत्तर पूर्वी क्षेत्र में आधार से जुड़े जन्म पंजीकरण शुरू करने वाला पहला राज्य बन गया? नागालैंड। यानी कि आधार से ही बर्थ का रजिस्ट्रेशन होगा, बर्थ होते ही आधार नंबर दे दिया जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा नागालैंड। अंतर्राष्ट्रीय नारियल दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन मनाया जाता है? कोकोनट डे, तो ये प्रत्येक वर्ष 2 सितंबर को मनाया जाता है, कोकोनट डे, ठीक है। तो ये तो थे रिवीजन वाले प्रश्न। अब ये हैं स्टैटिक जीके के प्रश्न, ये 5 प्रश्न हैं जिनके जवाब आपको देने हैं कमेंट सेक्शन में, और इनके आंसर्स आपको कल के सेशन में कमेंट सेक्शन में मिल जाएंगे, ठीक है। शिवकांत गौतम जी नमस्ते, लेकिन अगेन अब टाइम कंप्लीट हो चुका है, एकदम 8 बजे आ जाया करिए, 8 बजे आएंगे तो ही पूरी क्लास मिल पाएगी, ठीक है। तो ये पर, ये प्रश्न है, इसका आंसर आपको अभी यहाँ नहीं, यहाँ नहीं बताना है, कमेंट सेक्शन बताना है। ये तीसरा, चौथा और पांचवां, ठीक है। तो अगेन जितने लोगों को CA पीडीएफ चाहिए होती है, एक तो rice smart Hindi Telegram join कर लीजिए, लेकिन अगर ठीक है वहां पर भी ज्वाइन कर लीजिए, राइस स्मार्ट इडू फॉलो कर लीजिएगा इंस्टाग्राम पर, इंस्टाग्राम पर हम भी हैं, ठीक है, अ, अवस्थी सर जीएस के नाम से फॉलो कर लीजिएगा, टेलीग्राम पर भी आपको मिल जाएंगे Akhilesh अवस्थी सर, और CA पीडीएफ लिख करके इस नंबर पर मैसेज कर दीजिएगा तो हम व्हाट्सएप पर भी आपसे जुड़ जाएंगे, ठीक है। Eight two eight two eight two seven zero double nine, जितने लोगों ने भी मैसेज भेजा है, ठीक है, बहुत जल्दी उनको ऐड कर लिया जाएगा, और अगर नहीं भेजा है तो आज भेज दीजिएगा, ठीक है। तो thank you आप सभी लोगों का rice smart hindi के साथ जुड़ने का बहुत बहुत शुक्रिया। हमसे मिले डेली सुबह 8 बजे current affairs with Akhilesh Awasthi, ठीक है। अ, क्लियर है बात? यस यस यस, जापान, हाँ ठीक है। तो आपसे मुलाकात हमारी होगी अब कल सुबह 8 बजे, तब तक मुझे दीजिए इजाजत। Thank you, thanks a lot.